सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS by Ishwar sir. आज का हमारा टॉपिक है black fungus. कोरोना काल के अंदर जहाँ पे बहुत सारी बीमारियाँ लोगों को घेर रही है, सबसे खतरनाक है कोरोना की दूसरी लहर। इस लहर के अंदर एक और समस्या सभी कोरोना पीड़ितों के सामने आ रही है, जिसका नाम है black fungus. Black fungus को जो वैज्ञानिक नाम है वो है म्यूकोरमाइकोसिस। यह वीडियो हमने सभी लोगों की सामान्य समझ के लिए बनाया है ताकि लोग इस समस्या को समझ सकें, इस बीमारी को समझ सकें और इस बीमारी के बारे में जागरूक हो सकें। हमारा उद्देश्य है। और जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी यह एक महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा। तो चलिए देखते हैं इसमें black fungus या म्यूकोरमाइकोसिस, इसका पुराना नाम जाइगोमाइकोसिस था। इस बीमारी को, यह बीमारी वैसे कोई नई बीमारी नहीं है, काफ़ी पुराने समय से यह बीमारी चली आ रही है। इस बीमारी की खोज सबसे पहले 1855 में हुई थी। एक जर्मन चमड़ी रोग विशेषज्ञ थे फ्रेडरिक कुचेनमेस्टर, उन्होंने इसकी खोज की थी। और लेकिन अब आज कोविड नाइन्टीन के समय में जो व्यक्ति जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कम, इम्यूनि, इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है अथवा जो व्यक्ति लगातार आईसीयू वगैरह में रहते हैं तो उनको यह काफ़ी ख़तरनाक बीमारी हो रही है और इस बीमारी के कारण उनकी आंखें तक निकालनी पड़ रही है और सर्जरी के द्वारा और भी बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। तो ये देखिए, एक तरह की fungus होती है ये, जो कि हमारे शरीर के अंदर हमला करती है और उसके कारण नाक में से काले रंग का मवाद निकलना, मुंह सूजना, दांतों में दर्द होना आदि बहुत सारी समस्याएं होती हैं। और ये जो black fungus है, ये आप अगर देखोगे तो आपके घर के अंदर अगर जहाँ जो लोग सफाई वगैरह नहीं करते या फ्रिज वगैरह के अंदर गला सड़ा सामान पड़ा रहता है, वहाँ पे देखना काले रंग का या कॉर्नर के अंदर कई बार दीवारों वगैरह पे काले रंग की काई सी जम जाती है, उसी को black fungus कहते हैं। तो इस वीडियो में हम क-, ये, ये, ये टॉपिक देखेंगे, what is black fungus Covid, how serious is black fungus, what is black fungus infection in Covid, is black fungus happening to Covid patient only, what happens in black fungus, is there a cure for black fungus, what is the medicine of black fungus, precaution and conclusions. अगर हिंदी में बताऊं तो black fungus क्या है, यह कितना ख़तरनाक है, क्या यह सिर्फ कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को ही हो रहा है, क्या जो black fungus है उससे क्या क्या घटित हो रहा है, क्या इसके लिए कोई औषधि उपलब्ध है, मेडिसिन उपलब्ध है, इसका इलाज उपलब्ध है और इसके लिए हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और अंत में सारांश। तो देखिए, भारत में कोरोना संक्रमण के दूसरी लहर पहली लहर से अधिक विनाशकारी साबित हो रही है, परंतु इसके साथ साथ इसमें एक नई जानलेवा बीमारी जिसे हम black fungus अथवा माइक्रोम्यूकोसिस कहते हैं का भी संक्रमण बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। यह बीमारी सबसे पहले 1855 में एक जर्मनी के चमड़ी रोग विशेषज्ञ फ्रेडरिक कुचेन मेस्टर द्वारा खोजी गई थी। तब इसका नाम जाइगोमाइकोसिस था। इससे पता चलता है कि यह बीमारी कोई नई नहीं है, इसलिए इससे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस सावधानी की आवश्यकता है। यह एक फफूंदी का संक्रमण है, परंतु वर्तमान समय में कोविड नाइन्टीन के मरीजों में जिनका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है अथवा जो डायबिटिक हैं, अर्थात शुगर के हार्डकोर पेशेंट है, सर्वाधिक, क्योंकि सर्वाधिक मामले शुगर के मरीजों के ही हैं जिन्हें लगातार स्टेरॉइड अथवा अधिक समय तक ऑक्सीजन वेंटिलेटर पे रखा जाता है अथवा आईसीयू में रखा जाता है, और यह उन शरीरों में भी खतरनाक हो रहा है जिनसे व्यक्ति की जान भी जा सकती है। यह बीमारी सिर्फ चमड़ी पे ही असर नहीं करती, यह बीमारी मनुष्य के शरीर में साइनोसिस, ब्रेन, फेफड़ों, स्टोमक, स्किन आदि पर बुरा प्रभाव डालती है, लेकिन फिलहाल यह चमड़ी, आंखों और नाक पर अधिक आक्रमणकारी है। अब अगला प्रश्न है कि क्या यह सिर्फ मानव शरीर को ही संक्रमित करती है? तो इसका उत्तर है नहीं। यह कुत्ते, बिल्ली, घोड़े, गाय, डॉल्फिन, सील मछली आदि जानवरों को भी संक्रमित कर सकती है। इसलिए जिस व्यक्ति को black fungus का इन्फेक्शन है या उसे लग रहा है तो उन्हें इन जानवरों से भी दूर रहना चाहिए। अब हम देखते हैं कि वर्तमान समस्या का कारण क्या है। वर्तमान समस्या का कारण ये है कि कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट अधिक क्रिटिकल थे और जिनको हॉस्पिटलाइज्ड किया गया है उनके अंदर ये संक्रमण काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है और अकेले महाराष्ट्र में ही बुधवार तक 126 मौतें black fungus के कारण हो चुकी हैं और बहुत से राज्यों ने बहुत से राज्यों ने इसको महामारी भी घोषित कर दिया गया है। हरियाणा, राजस्थान, तमिलनाडु, बंगाल आदि राज्यों ने इनको महामारी घोषित किया है। केंद्र सरकार ने राज्यों को black fungus को महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत महामारी घोषित करने के लिए कहा है। नीचे आप ये मानचित्र देख रहे हो, इस चित्र में देखिए, जैसे हरियाणा में दो सौ छिहत्तर मरीज डिटेक्ट किए गए हैं, राजस्थान में 400 मरीज डिटेक्ट किए गए, गुजरात में 5000, महाराष्ट्र में 1500। ये उन मरीजों की संख्या है जिनको black fungus बीमारी खोजी गई है।
अब हम देखते हैं इसके कारण कि black fungus बीमारी किस किन कारणों से होती है। तो इसमें जो सबसे प्रमुख कारण है वो है मनुष्य का इम्यूनिटी का कमज़ोर होना, अर्थात जो रोग प्रतिरोधक अक्षमता है उसका कमज़ोर होना। नंबर दो है इसका कारण स्टेरॉइड का अधिक प्रयोग। स्टेरॉइड होते हैं जैसे डेक्सामेथासोन है, बेटनीसोल है, प्रेडनिसोलोन है, ये वो दवाइयाँ होती हैं जो कोविड नाइन्टीन के समय में डॉक्टरों के द्वारा दी जा रही है। इसलिए डॉक्टर्स ने भी एक इसके बारे में गाइडलाइन जारी की है कि स्टेरॉइड का प्रयोग शुरुआती अवस्था में ना किया जाए, उसको एक निश्चित अवस्था के बाद में शुरू किया जाए और एक निश्चित समय तक लिया जाए, अथवा बिना डॉक्टर के परामर्श के स्टेरॉइड लेना। नंबर तीन है इसका कारण अस्वच्छ परिस्थितियों में मरीज का रहना। नंबर चार है पेशेंट का डायबिटिक होना। तो ये पहला और जो चौथा कारण है, पहला दूसरा और चौथा कारण है, ये ज़्यादा इसके कारण है, सब बड़े कारण हैं, जैसे कमज़ोर इम्यूनिटी होना, स्टेरॉइड का अधिक लेना या पेशेंट का डायबिटिक होना। और ये किन के लिए, जिनको कोविड हो चुका है या कोविड के में क्रिटिकल कंडीशन में जा चुके हैं। तो शुगर का स्तर अधिक होना, और एक होता है इसमें बॉडी फ्यूल में ज़्यादा एसिड एकत्रित होना, इसको कहते हैं एसिडोसिस। तो हमारी बॉडी में जो हमारी किडनी होती है और जो हमारा लीवर होता है, और ये बॉडी में दो तरह की चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। एक एसिडोसिस होता है तो एक एल्कालोसिस होता है, जो गुर्दे वगैरह और हमारा जो लीवर है ये इनको कंट्रोल करते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो हमारी बॉडी होती है उसमें बॉडी फ्यूल में एसिड जमा हो जाता है, और जब ये ज़्यादा एसिड हो जमा हो जाता है या बाइकार्बोनेट कम हो जाता है तो उस स्थिति को एसिडोसिस कहते हैं। तो अगर आपकी बॉडी में एसिडोसिस का लेवल बढ़ गया तो भी संक्रमित होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके लक्षण क्या है? इसके लक्षण है आँख, नाक, कान, गले में सॉरी गले में, गाल में सूजन होना, चेहरे का रंग बदल जाना, चेहरे के एक हिस्से में दर्द होना, आँखों में दर्द अथवा जलन का होना, आंखें खोलने में दिक्कत होना, दांतों में दर्द अथवा दांतों का हिलना, नाक से काला या भूरे रंग का बहाव होना, उल्टी में खून अथवा खांसने में खून आना। तो ये प्रमुख लक्षण हैं। ये हरियाणा भारत सरकार की एक गाइडलाइन जारी हुई थी कि black fungus से ना घबराएं, सजग रहें, सावधानी अपनाएं। तो इसमें जो बताया गया है बचाव के तरीके, ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखना, मास्क का उपयोग करना, चिकित्सक के निर्देशानुसार कोविड के इलाज में स्टेरॉइड का उचित प्रयोग, ऑक्सीजन ह्यूमिडिफायर में साफ पानी का उपयोग करें, वह पानी प्रतिदिन बदलें। और अगर ऐसे लक्षण आते हैं आपके, नाक बंद रहना, नाक से खून आना, बदबूदार पानी आना, चेहरे से सूजन, दर्द या सुन्न होना, दांतों में दर्द होना, चेहरे पे काले निशान या छाले हो जाना, आंखों में सूजन होना, अगर ऐसे लक्षण आते हैं तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज में देरी ना करें। और एक जो सबसे बड़ी बात है, भारत सरकार सभी को मुफ्त में कोरोना के इंजेक्शन दे रही है, तो जो भी 18 वर्ष से अधिक आयु वाले हैं अपनी बारी आने पर अपना इंजेक्शन अवश्य लगाएं। इसके बारे में किसी भी प्रकार की कोई अफवाह ना फैलाएं और ना ही किसी और को अगर कोई फैला रहा है तो उसको रोकें, क्योंकि यह इंजेक्शन ही कोरोना से बचाव का सिर्फ एकमात्र हमारे पास उपाय है। और आपको बताऊं, मैंने खुद ने कोरोना का इंजेक्शन कोविशील्ड इंजेक्शन ले लिया था, शायद बीस इक्कीस मई को लिया था, और किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है, सब कुछ बढ़िया हो रहा है। चलिए आगे, इसमें सावधानियां क्या-क्या बरतनी चाहिए। बिना डॉक्टर की सलाह के दवाई ना लें, स्टेरॉइड का प्रयोग बिना सलाह के ना करें अथवा अपनी इच्छा अनुसार दवाई को ना बदलें और ना ही बंद करें। स्टेरॉइड की अधिक मात्रा ना लें क्योंकि यह खून की शुगर के लेवल को बढ़ा देता है। जो स्टेरॉइड होते हैं, डेक्सामेथासोन है, प्रेडनिसोलोन वगैरह है, ये क्या करते हैं, ये हमारे खून में शुगर का लेवल बढ़ा देते हैं। गले या नाक में दर्द हो, सूजन महसूस हो, तो जो E N T, ear nose throat specialist doctor होता है, उसको ज़रूर दिखाएं और अपना चेकअप कराएं। और सबसे बड़ी बात, इलाज शुरू करने में देरी ना करें। अगर आपको थोड़ी सी भी दिक्कत महसूस हो रही है, थोड़ा सा भी जैसे इनमें से कोई लक्षण आपको दिख रहा है, तो तुरंत आप अपना इलाज शुरू करवाएं, क्योंकि इलाज में देरी इसमें सबसे ख़तरनाक है। अब इसका इलाज क्या है? सबसे पहले स्टेरॉइड लेना बंद किया जाना चाहिए, शुगर का लेवल चेक करवाया जाना चाहिए और एसिडोसिस चेक करवाना चाहिए ताकि पता चल सके कि जो बॉडी फ्लूइड है उसमें एसिड की मात्रा बढ़ तो नहीं गई है। समस्या बढ़ने पर अच्छे E N T specialist surgeon की सहायता ली जानी चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि घरेलू जो नुस्खे होते हैं उनके ऊपर अपना समय बर्बाद ना करें। अभी थोड़े दिन पहले एक अफवाह आई थी कि फिटकरी, हल्दी, सेंधा नमक और तेल से को black fungus का इलाज किया जा सकता है। तो अभी पीआईबी जो हमारा प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो है उसने ये सूचना दी है कि यह कोई प्रमाणिक इलाज नहीं है और इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है और किसी प्रकार की कोई भी रिस्क लेने से बचें और ऐसे नुस्खों में अपना समय बर्बाद करने के बजाय किसी अच्छे स्पेशलिस्ट ईएनटी डॉक्टर सर्जन को दिखाएं। अगला है सारांश। अब जब हमने समझ लिया है कि ये बीमारी क्या है, कैसे है, तो इसको अंतिम जो चीज़ें हैं वो समझने की कि इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यह कोई नई बीमारी नहीं है, कई सालों से चली आ रही है। 1855 में पहली बार डिटेक्ट हुई थी। अपनी इम्यूनिटी बना के रखें और समय पे इलाज करवाने पे किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती और मनुष्य ठीक हो जाता है। शुद्ध स्वच्छ भोजन करें, रोज़ाना व्यायाम करें ताकि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बनी रहे। अफवाहों से बचें।
खुद भी अफवाहों पे विश्वास ना करें और किसी दूसरे को भी अफवाह फैलाने से रोकिए। एक अच्छे भारतीय होने का कर्तव्य निभाइए। बीमारी की स्थिति में अपने शुगर के लेवल को कंट्रोल करें, व्यवस्थित रखें। बीमारी के लक्षण होने पर तुरंत चिकित्सक से संपर्क करें। ई एन टी जो डॉक्टर होते हैं, ईयर नोज थ्रोट, और साथ में जो आपके चमड़ी रोग विशेषज्ञ होते हैं उनसे संपर्क करें। धन्यवाद, और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगेगी। और ये जानकारी सिर्फ सामान्य ज्ञान के लिए है, कृपया खुद भी सुनिए, लोगों को भी बताइए ताकि वो अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें और एक स्वस्थ भारत का निर्माण हो। जय हिंद, जय भारत।